आज पहली बार एक पत्रकार को यहाँ पे पत्रकार भाई लोगों नहीं बिठा दिया है पीछे जितने भी लोगों का मुबाईल है सब पत्रकार ही है और सब हमारे भाई है आज हम लोग बैठे हैं एक टेटू दिखाने के लिए इन्होंने मेरा टेटू बनवाया है इनको मुझसे उमीद है लेकिन कहीं मुझसे ज़्यादा जो है इनको तेजस्वी यादो जी से भी उमीद है चुकि दहिने हाथ पे तेजस्वी यादो है और बाएं हाथ पे मैं हूँ यानि कहने का मतलब है कि पहले इनको तेजस्वी यादो से उमीद है और इनको मैं कहा नहीं हूं कि टैटू बनवा लीजे आज पांचे दिन से ये पटना में है आठ रोज से पटना में है अब इनका मदद मैं कैसे करूं आप ही लोग बताइए ये SP आवास से चरित्र परमान पत्र नहीं बनवा के लाए है कही कल इनके उपर एक और फ European हिएर हुआ होगा पुराना तब क्या करें गया इंडियान सिटीजन है भी की नहीं है इनके पास पास्पोर्ट नहीं है अब मैं क्या करूं इिंके पास mobile तक नहीं है पूछिए इनसे िनकी मा का कसम खिला के पूछिए कि इनके पास Mobile है नहीं है टैटू वाले के दुकान पे यह थे किदर रहे टैटू वाले आईए इधर आईए यह लोग टैटू बनाए है इनका और उनके दुकान पे और यह चौक चौराहा पे फूट पात पे सोय पिछले साथ आठ दिन से आप लोगों रिटेट बनाए ना और इनके पास मोबाइल तक नहीं गलती से इनको मोबाइल खरीद के दे दूँगा तो बवाल कि कई से मोबाइल खरीद के दे दिया इनके पास चार बिगाहा जमीन है सबसे बड़ा लफड़ा जो है जमीनी विवाद का है और उस लफड़े को सल्टाने का काम जो है सरकार का है और जितने भी पत्रकार भाई या मैं हूँ या जो भी है इन में से सब लोगों का परिवार जमीनी बिवाद में उलजाओगा और यह एक ऐसा बिहार का बिवाद है जो बिहार को आजाद होने ही नहीं दे रहा है 17 कठा जमीन का विवाद है इनका सीवर परसासन से मैं बिनती करना चाहता हूँ कि अगर ये गलत है तो लटका दीजे सीवर के चोराहे पे इनको फासी पे असा ही है तो इनका जमीन दिलवा दीजे बिनती है मैं आप लोगों को कुछ चीजे दिखाने जा रहा हूँ मैं पत्रकार हूँ टाइट पत्रकार हूँ कुछ लोग मुझे जानते भी है मेरी अपनी नानी कलोती नानी सगी नानी डियने मेच करा सकते हैं जिसको जाच कराना होगा जा सकते हैं उनको कैंसर हुआ है और मैं उनको एडमिट नहीं करा पा रहा हूँ एमस में और आईजी आईएमस में आईजी आईएमस से आज मुझे खाली हाथ वापस आना पड़ा CCTV आप चेक करा सकते हूँ पूरा आईजी आईएमस चकर लगा है रोता रहा गिड़ गिराता रहा जो मनीश का से अब कम से कम सोव आदमी का एडमिसन जो है आईजी आईएमस में गरीब लोगों का कराया है वो आज आपनी नानी का इलाज नहीं करा पा रहा है एमस में नहीं करा पा रहा हूँ और सिर्प मेरे साथ समस्या नहीं है ये सब के साथ पूरे बिहार के लोगों के साथ समस्य है मैंने बहुत सारे लोगों को कॉल किया इसमें एक विपिन सर है गोल इंस्टिट्यूट के अगर मैं दिखाऊंगा इन्हों ने मुझे कम से कम 50 बार फोन किया विपिन सर ने लगा कि हमने कुछ अच्छा किया है कोई तो साथ में खड़ा है इन्होंने बोला मुझे कि मनीश जी कल आपकी नानी जब आई जी आई यह में समय आएंगी तो मैं भी आऊंगा ये देख सकते हैं अब हम लोग क्या करें समझ में नहीं आ रहा है अब कुछ लोग बोलेंगे कि टाइटू बनवाला मनिश्वा से मिल ला अरे तो इनको मुझसे मिलने की क्या जोरत है आप भी कुछ अच्छा कीजे कि ता कि आपका टाइटू बनवाला के लोग आप से मिले क्या दिकत है मेरे से बिहार को कितना परसेंट नुकसान है पहले ही बता देजिए अगर नहीं है तो मैं जो कर रहा हूं करने दीजे यहां पर देखिए बड़ा न्यूज चैनल नहीं है कोई है सब अपना भाई है सब सब किसी का 10,000 फॉल्वर है किसी का 20,000 किसी का 50,000, किसी का 1,000, किसी का 2,000, किसी का 5,000, सब अपना भाई है लोग और यहीं लोग मुझे हीरो बनाया है और इनी लोगों के वज़ा से मैं यहां पर बैठा हुआ लिफापा मैं पैसा नहीं दूँगा एक भी आदमी को यह चीज़े है आज इनका मदद किया जाना चाहिए यह टाइटू छुपा लिजे छुपा लिजे यह भी छुपा लिजे आज के समय में अस्थानिय बिधायक सांसद का टाइटू लोग क्यों नहीं बनवा रहे है क्यों नहीं बनवा रहे बताइए पीछे एको फोटो है ध्यान से देखिएगा सोनुसूत मसीहा बन गए भगवान कहता है लोग इनको हम नहीं कहते हैं सब लोग कहता है कि भगवान है अरे इनका खून इनका हाथवा काट के देखिए सबसे जदा काबिलयत बिहार में पाइदा होता है और सबसे जदा परिसान जो है बिहार के लोग है आज लोग कहता है कि मनीज कस्या फलाना है ठीकाना है आया हूँ है अरे 10,000 लोग पत्रकार बन गा है मेरे वज़ा से और 10,000 लोग कम से कम 20-25,000 रुपया कम से कम महीना कमाते हैं बेरोजगार तो नहीं है जिनको बोलने नहीं आता हूँ भी बढ़िया पत्रकार इता कर रहा ह है बोलने नहीं आता है तो वो मुह में माइक ठूसके जो है हीरोबाजी तो करिये दे रहा है सिस्टम से कि काया भरस्टा चार कर रहा है आज जो है बिहार के सारे नेता जो है न यह डिजिटल मिडिया के पत्रकार से परिसान है सारे के सारे नेता बैन की मांग कर रहा है कि Citizen ब्रीमिदीया का सब्से बढ़ा योगदान है प्रिंट मेडिया का सबसे बढ़ा योगदान है दो मीडिया का मैं नाम रखूँगा केैं डिश्टल और Пरिंट का अब बहुत अच्छे ढंग से बारीकी से खबर दिखाता है, आप सभी को पता है, कभी पेपर पढ़ के देखिएगा, लोग कहते हैं कि पेपर जो है, पहले छपने के बाद भीकता था, और भीकने के बाद छप रहा है, आज हमने पेपर पढ़ना छोड़ दिया, तो भीकना तो प पेपर नहीं पढ़ रहा है, तो समझे कि अगा आप अच्छे पत्रकार नहीं बनिएगा, उनको पढ़ना चाहिए, आदा एगंटा पेपर पढ़ना चाहिए, और हम सब के यहां पेपर आना चाहिए, यह टैटू आपने बनाया है, सही है कि नहीं, अब इनको मैं मोबाइल दू की नहीं दू, अदेर दूँगा तो आप लोग बोलिए इतना पैसा कहां से आ रहा है, मैं इसका स्यपवा के पास, मैं कैसे जब आप दूँगा, 10-12 लाख रुपया का मा रेता हूँ, इमंदारी से कहूं तो, ठीक है, उसमें सेलरी ओली सब श्टाप का देदा के जो ह लिए, पीता का, अब लोग बोलेंगे कि कॉस्मोख ही लाता है, मनिसका स्यपवा, करे तो करे, क्या करे हम, क्या करे, आप ही बताइए, सब चीजों में प्रस्वा, मैं राजास्थान में गया था, तो एक भाई ने कहा, बिहार छोड़के भाग गया, मनिसका स्यपव, जब मैं बिहार में हूँ तो बोलता है कि लखिंपूर खिरी क्यों नहीं जा रहे हूँ तर परदेश, लखिंपूर खिरी, सही है कि नहीं है, और आज मुझसे कहा जा रहा है कि चंडीगट में जो लड़कियों के साथ जो गलत हुआ, वहां पर क्यों नहीं जा रहे है, यहर मैं क्लोटा हूँ अकेले हूँ मैं अपने हिसाप से चलूँगा कि आपके कहने से चलूँगा और अगर दौस को पोश्ट कोई किया बुलाया अपने एरिया में ब्लॉक में जीला में नहीं गया तो आगर आप पोष्ट में मनीश को सब्के माई ये बाबू से गरियाना शुरू करता है अच्छे नेता हैं अच्छे हैं उन्हें खो जा जाता है तो एको जीता है प्पुयादो लेगो शीट जीता है प्पुयादो मैं उनके पाटी का परवक्ता नहीं हूं हमको फर्क नहीं पड़ता है नाराज रहे बैचारिक मतवेद रहेगा है आप से रहेगा काम करते हैं अच्छा बाड़ में जब 140 के जी वजन वाला आदमी जो है अधी का फोटो के साथ एडिट करके दानापूर का एक ब्यक्ति है उनका फोटो और मेरा फोटो वाइरल कर रहे हैं और दानापूर के आदमी को बता रहे हैं कि मुख अपराधी यहीं है और मनीश का स्यप के साथ इसका साथ गाट है यानि कहने का मतलब है कि दुकान आपको चलाना है तो मनीश का स्यप का विरोध करना है, ऐसा नहीं है, यार समर्थन भी करके जो है, आप अच्छा काम कर सकते हैं, ये चीज़े हैं, और इनका क्या करें हम, बताइए, आप लोग जो बताइएगा, वो करेंगे, आप लोग बोलिएगा, सीवर जाने के लिए, सीवर ज सकते हैं, तो मुझे पता है, ये टैटूओ वाला, आपके पास तक पहुंच सकता है, मनिश कसे अफोन करेंगे, तो इनका काम होगा की नहीं होगा, गैरेंटी नहीं ये तेजस्वी आदो जी, आप आप फोन करेंगे तो 100% काम होगा, इसकी गैरेंटी है, इसकी गैरेंटी है, तो इनको तेजस्वी आदो जी तक पहुचाने का काम जो है, पीछे जो हमारे भाई, जो है, 10-20 लोग हैं, अब माइक मत गिनने लिजे, आठे को माइक आए, 20 आदमी का कैसे बता दिया, यह चीज तो लोग हैं, भाई लोग, आप लोग इनको थेजस्वी आदो तक पहुचा सकते हैं, अब तो सुनने में आ रहा है कि कुछ लोग मेरे नाम से प्रेस कौन्फरेंस कर रहा है, जो अब मैइक का कुलासा करेंगे करने करिया थे तुम दो यशे हैं मुखमात्री है ब coughing को यह मेरे नाम से प्रेस कॉन फरेंश मतलब कि हिंदूस्तान के इतिहास में पहली बार हुआ है कि किसी पत्रकार के खिलाफ प्रेस सब्सक्राइब करने की जोग पड़ेंगे नेता के खिलाब हुआ है आज तक आप उठाए गुगल में दिखाई है किसी पत्रकार के खिलाब प्रेश कॉंफरेंस हुआ हो दिखाई है दिखा दी आप लो और अपर पटना में वह राप मनीश कस्याप का खोलेंगे राज प्रेश कॉंफरेंस पर आपके लिए तो बताते हैं इनको सिखा पड़ा के लाए हैं कले बोल देगा सब कि मनीश को से पवजो ए पहले बड़ी तेज आदमिया उडिसा से मिलने आ जाता है उसके पास उडिसा से आया ना वी दो दिन पहले हमारे पास जो साथ दिन तक सोय ह हुए थे यह आठ दिन से इंतिजार कर रहा है मेरा और मुझे पता है कि दूग और टैटू बनाया सब बेचारा सब उसको भी आप लोगों ने दिखाया इस तीसरा है अब लाइन लग जाएगा मुझे पता है मुझे पता है अब उसमें भी रोध मुझे चेलना पड़ेग कोई किसी ने टैटू बनवाया उसको कैंसर हो गया तब भी काटा लगा गर्ल जो थी टैटू के वज़ए से मर गई काटा लगा गर्ल जो है आसे 15-20 सल पहले को गाना वाइरल हुआ था काटा लगा सुध गाना था सुध गाना को हम लोग बहुँ जल्दी वाइरल करते हैं ठीक है हम भी सुने थे आप राधी उसमें हम भी हैं हम गलत नहीं बोलेंगे तो वो उसने टैटू बनवाया था यहां पे और टैटू के वज़े से उसको कैंसर हुआ और वो मर गई आप उठा के देख लिए तो हम बीनती करना चाहते हैं कि आप लोग किसी का भी टैटू मत बनवाईए प्लीज बीनती है हम से जितना होगा हम पहुशने का प्रयास करेंगे हम आप लोगों का मदद करने का प्रयास करेंगे आप लोगों को अगर ज़्यादा सौ१ है तो अपने हाथ पे जो है माता-पीता का टैटू बनवाईगे हम भी नती करना चाहते है मेरा टेटू मत बनवाई जब जब मनीश का सब जी है मदद करते हैं किसी का तब कोई ने कोई बोलता है कि इसमें उनका ज़रूर फाइदा है अब बोलिये रहा है सब कि कहीं से पैसा लेके आया है दुबाई का सेख जो है मेरे नाम पे चारगो फ्लेट जो है बुर्ज लेकिन संजोग से अभी मेरा पासपोर्ट नहीं बना है उगोने है कि बनमा देंगे हमां चारगो फ्लेट दिया है 142 मंजिल पे 732 स्कॉर फ्रिट का सम्झें ना जाके जाच कि जाने के लिए बैल गारी बनना पड़ेगा ना अब बानिये चलिए ये चीजे आरे विरोध क किया जाता है ऐसा नहीं है नहीं विरोध किया जाता है विरोध करना चाहिए लेकिन अगर मैं कुछ काम कर रहा हूं तो उसका विरोध ना करके कहीं दूसरे जगा कुछ गलत हो रहा है उसका कीज़े ऐसा का जरी का पॉब्लिसीटी ज्यादा करने लोगा है अरे इनका इसे हजारों न्यूजी चैनल होंगे जिसमें मैं भुझपूरी के बारे में कुछ बोला नहीं पॉण सिंग को मनिसका से अपने रेल दिया मनिसका से अपने रेल दिया वीडियो सुनते हैं तो ना हम है ना पॉण सिंग है उसमें किए सारी लालीयादों के बारे में तेखिया मनीस कशप्ने क्या का ऑ इस फिक्सिंग करके हम लोगोंने का जो उखाड़ना उखा ली जगा फरक नहीं पड़ता है थीक है पांस सेप्टेंबर को एक वीडियो आया था उनका बहुत अच्छा वीडियो आयता तो समय लगा देत मेरा भाई है पिछले जनम का वो मेरा भाई है मुझे उससे कोई दिकत नहीं है उसके बहुत सारे दोस्त जो है यूपी के भी है जो लगतार विरोध कर रहें करो भाई विरोध लेकिन याद रखना असलील विरोध नहीं होना चाहिए कमर के नीचे वार करोगे तो डिकत है ल अगवान पर भरोसा करने वाला आदमें मैं आज पहली बार ये बात ऑन कैमरा बोल रहा हूं पहली बार अभी थोड़ी दिर पहले आप लोगों के बीच में बोला क्या किसी के बारे में नहीं बोलता हूं मेरा भाई अगर कोई नराज है मेरे खिलाब कितना भी बोलेगा मै नहीं बोलूँगा ये चीजे मैं आज से एक साल पहले मैं कसम खा के बोल रहा हूं आज से एक साल पहले मैं सोच रहा था कि मेरे खाते में अगर YouTube Facebook से 50,000 रुपया आजाएगा एक साल से सवा साल पहले 50,000 रुपया आजाएगा तो मैं बढ़ियां से काम कर पाऊंगा और आ एक कोड़ो रुपया कोनों बता दिया ससुरा अब बताइए अब हुआ आए ना मेरे उसमें मनहानी के केस करना चाहिए मुझे लेकिन नहीं करें आप लोग अपना चैनल का खोज के देखिया उस जो साइट वा है ना उस सतर गुना ज्यादा बताता है आप लोग अपना भी खोल के चेक कर सकते हैं देखिएगा आप लोग आप लोग उसको चीज को दिखाएए उस बता दिया भाई खूस रहो भाई तुम्हारा आठ मिलिय क्या आप have someu देखतेहर लेकिन हमें आप से बीक्यों कोई से घुष श्याने ही आप से घुक्याने का मदद की जया अमिक स्वाल तो यह बनता के तो बनता है उस का मदद किया जाए और जिससने नहीं किया क्या किया जाए आप लोग सॉलूसन बताइए चुकि जितने भी भाई लोग हैं सभी पत्रकार हैं अज सभी लोग जो है बुद्धी जी में हैं सभी लोग मैं सरफ्राज का भी मदद करता हूँ और आज IGIMS में मैं जब खड़ा था तो मैं एक फोटो दिखा रहा हूँ आप लोगों को IGIMS में जब खड़ा था तो मेरे पास कोई नहीं आया एक मुस्लिम भाई आया जो मेरा मदद कर रहा था इससे आज से पहले मान नहीं मिला जूम कर जो दिखाईएगा इससे अब इसको खोल देते हैं फोल्ड फोन है किसी को बावा सीर हो जाता हम नहीं चाहिए बड़ी महांगा फोन है अब यह देख के लोग समझे जो लोग कहते हैं मनिसका से प्यारोप लगाते हैं कि मुस्लि मुस्लिम थे उनके खिलाब भी आवाज उठाया किया दिकत है बलतकारी का कोई धर्म होता है और उसमें जो है कुछ लोग जो है आज जो है बेगुस राय में जो इंड़स्टी में जॉब नहीं मिला उसके लिए भी आवाज उठाय तो यह चीजे है सबसे बड़ा सवाल अब यह है कि आप जहां मदद करें काते हैं आप फुलासा हो जाए रहे हैं तक फुलासा एक डर से मदद करना छोड़ रहे हैं नहीं तो अभी पूछ रहे हैं मर्द के रूप में मेरे मां पिता ने मुझे मर्द पाइदा किया और हमारा चेक कर सकते है हमारा लिंक चेक कर आशकते हैं हमेल है अब क्या फुलासा किजिएगा प्लासा क्या की गरीब नहीं है इसका केस नहीं है अरे क्वा ना क्या पता है इनके मामा जी आई है सदिकारी हो क्या पता इनके मौसा जी जो है थाना परभारी हो वो सकता है कि नहीं मेरे मामा जी सराब केस में फस गए उस पर भी यार कोई तूख है हम करेंगे खुलासा मनिश कश्यप के मामा गए जेल वो तो चमाकने के लिए इसब कर रहा है इनका मदद होना चाहिए कि नहीं भी या इ पताएंगे सही सही बताईगे जोर से बुले का घल में घर गया था ना पड़ी अरब हर चाह पर चाह लिए गयते है तो आज मुखिया मेरे घर जाकर रात वज्य उसके बात मुखिया दो दो आदमी के दो लड्का हुआ एक उसका लड़का समान लेकर सथ मेरा जिस गर में स और हाँ एक और कमाल का चीज देखिए इनकी पतनी बिकलांग है और इनका बिकलांग साटिफिकेट बनाया है लोग 30% इनका जो है 50% बन सकता था सबस्क्राइब देखिए तो 30% बनाया है और एक आंक से पूरा नहीं लोगता है तो बिहार में जितने भी एक आंक से नहीं जिनको जिनको नहीं दिखता है एक आंक से उन सब का 30% विकलांग गिता होना चाहिए इनका 30% आप 2,000 रुपिया दे दिया जातो 50% अईसा क्यों और और कौन से अस्पटाल में हुआ था सीवर सदर अस्पटाल में जरा सोचिए राक्षस बैठे हैं अस्पटालों में बिनती है आप लोगों से कि ऐसा मत कीजिए और इनका मदद करने का प्रयास के हम लोग चलेंगे सभी लोग सीवर और इनकी समस्याओं को भी दिखाएंगे सभी लोगों से जितने लोग जा सकते हैं जाएंगे और इनकी समस्याओं को दिखाएंगे और मदद करेंगे आप लोगों से बिनती है कि इनका आवाज जो है तेजस्वी आदो जी तक पहुंचा मुखिया जी धमकी दे रहा है और रमचंदर राजी धमकी दे रहा है तो तो सीवर के SP साहब से मैं बिनती करना चाहता हूं कि इस ब्यक्ति का अब रक्षा करने की जिम्मेवारी आपकी है अब मुझे पता है कि अगर आप तक बात पहुच जाएगा तो इस आदमी को इनसा आप मील जाएगा मुझे पता है चुके आप बहुत अच्छी आदमी यह भे बात मुझे पपी इस फेख्यों हम इस जामीन पे मेरे के तो इनके यहां जाएंगे लोग हम लोग जाज करेंगे और इनका मदद करने वाला होगा तो हम लोग पूरा मदद करेंगे जाहिंद